प्रिस्चुला एक ऐसी बिमारी है जिसमें गुदा के अंदर से एनल ग्लैंड में इंफ्रेक्शन होने से बिमारी शुरू होती है और बाहर में स्किन तक फैर जाती है यानि anal किना से skin तक एक tunnel बन जाती है जिसमें से pus बाहर आती रहती है infection वो खतम ही नहीं होती जब तक उसको ठीक ना किया जाए जो fistula के मुख्य कारण है उसमें tuberculosis बड़ा common है trauma यानि को injury हो जाए उससे हो जाता है sexually transmitted disease से fistula होना बहुत common है लगातार constipation रहने से भी fistula हो जाता है और cancer के पेशे में radiation दी जाती है तो उसकी वज़ा से भी कुछ cases में fistula हो जाता है एक और बहुत common कारण है colitis यानि इसमें intestine में सूजन आई होती है और उसकी वज़ा से भी fistula हो जाता है और यह बहुत rare है कि पेट के कीडों की वज़े से किसी को fistula हो जाता है जो केस हमने treat किया उसकी वो पहले operated है उसका पहले operation हो था और उसको fistula दुबारा हो गया है यह केस एक धाई साल का बच्चा है और उसकी बायोपसी रिपोर्ट में जो last surgery थी उसकी बायोपसी रिपोर्ट में जो ट्रैक के साथ कीडे आये हैं यानि उसको कीडों की वज़े से fistula डिवलप हो गया है अब एक general advice है जिसको follow करके हम इस बिमारी से बच सकते हमें बच्चों को healthy eating habits से खानी चाहिए healthy eating habits में fiber जादा लेना फ्रेश चीजों को खाना यानि fresh food खाना fast food को avoid करना और एक बहुत important बात है कि time to time बच्चों को de-warming करनी चाहिए क्योंकि जब हम कहीं भी बाहर से खाते हैं sometimes unhygienic food होता है और उसमें mistake से आपके पेट में कीड़े जा सकते हैं तो छोटे बच्चों को time to time de-warm करना चाहिए ऐसे national projects भी हैं जिसमें state government पी उसको run करती है schools में de-warming के projects चलते हैं पर फिर भी कहीं न कहीं कुछ patients miss हो जाते हैं हमें उनको guide करना चाहिए कि वो time to time de-warming करते रहें और इस भ्यानक व्यमारी से बच सके हैं thank you